Pushkar में सादा खाना ढूंढना बहुत मुश्किल है, क्योंकि ज्यादातर रेस्टोरेंट्स के प्राइसेस और मेन्यू फॉरेनर्स के लिए बनाए हुए थे। फाइनली मुझे एक डिसेंट सा रेस्टोरेंट मिल जाता है और यहाँ पर खाना खाते ही मैं निकल पड़ती हूँ दुनिया के एकमात्र ब्रह्मा मंदिर को देखने। मंदिर के अंदर पहुंचते ही मुझे पता चल जाता है कि ये मंदिर सदियों पुराना है और इसकी झलकियां आपको मंदिर के आर्किटेक्चर में दिख जाती हैं। लेकिन Pushkar की कहानी यहीं खत्म नहीं होती, कहानी शुरू होती है यहाँ से। यह है Pushkar लेक जो मंदिर से बस 200 मीटर की दूरी पर है। इस लेक को यहाँ की गंगा माना जाता है। लोग दूर दूर से अपने पाप धोने या मन्नत मांगने इसी झील के पास आते हैं। Pushkar लेक के बावन घाट हैं और इसी झील के चारों ओर Pushkar बसा हुआ है। यहाँ के पंडित बताते हैं कि ब्रह्मा जी ने जब वज्रनाश नामक दानव का वध किया था तो उसी वक्त ब्रह्मा जी के हाथ से तीन जगह पर कमल के फूल गिरे थे और यहाँ पर तीन झील बन गई थी। तब से इस प्लेस का नाम Pushkar पड़ गया था। उसके बाद दुनिया की भलाई के लिए ब्रह्मा जी ने यहीं पर यज्ञ करने का फैसला किया, जिसके बाद इस जगह को ब्रह्मा जी का धाम माना जाने लगा। लेकिन ब्रह्मा जी का एक ही मंदिर क्यों है, ये पूरी कहानी जानने के लिए आपको खुद Pushkar आना पड़ेगा, क्योंकि अभी समय हो चुका है Pushkar के रेगिस्तान देखने का।